शाहरुक खान की जवान बॉक्स ओंफिस पर एक के बाद एक रिकॉर्ड कायम कर रही है किंग खान की ये फिल्म लोगों को काफी पसंद आ रही है वहीं कमाई के मामले में भी ये फिल्म इतिहास रच्ती नजर आ रही है शाहरुक की पिछली फिल्म पठान ने बॉक्स ओंफिस पर काफी शांदार परफॉर्म किया था जवान उससे भी दो कदम आगे चल रही है फिल्म ने शुरुआती दो दिनों में छपपरफाट कमाई की और तीसरे दिन भी फिल्म ने ताबट तोड परफॉर्म किया है तीन दिनों में ये फिल्म दो सो करोड के पार जा चुकी है जहां समीक शकों से फिल्म को अच्छे रिव्यू मिले हैं तो वहीं सोशल मीडिया पर फैंस का रियक्शन हर दिन देखने को मिल रहा है तभी तो फिल्म की कमाई भी रिकॉर्ड ब्रेक कमाई कर रही है दरसल जहां फिल्म ने दुनिया भर में दो सो करोड पार का कलेक्शन कर लिया है तो वहीं केवल तीन दिनों में ही भारत में ये कमाई हासिल कर ली है जो कि किसी रिकॉर्ड से कम नहीं है आईए आपको बताते हैं तीसरे दिन कैसी थी शाहरुक खान की जवान की रफतार बॉक्स ओंफिस ट्रैकर सचनिल्क के शुरुआती आंकडों के अनुसार जवान बुलेट ट्रेन की तरह दौड रही है इसी के चलते तीसरे दिन फिल्म ने 44.5 करोड की कमाई की है जिसके बाद जवान का कलेक्शन 202.73 करोड हो गया है वहीं इसमें 177.73 करोड हिंदी तमिल 14.37 करोड और तेलुगू में 10.63 करोड की कमाई कर चुकी है बता दें जवान कमाई के मामले में पहली हिंदी, आफ ओनल टाइम, सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवी बन गई है जबकि साल में शाहरुक खान की दूसरी ब्लॉक बस्टर साबित होने की राह पर निकलती दिख रही है इस फिल्म में शाहरुक खान ने डबल रोल प्ले किया है उनका एक रोल बाप का है और दूसरा बेटे का दोनों ही किरदार में फैंस उन्हें काफी पसंद कर रहे हैं फिल्म में विजय सितुपती विलेन के तौर पर नजर आए है साथी सुनील ग्रोवर, संजीता भटाचारिया, सान्या मलहोत्रा, रिद्धी डोगरा जैसे सितारे भी फिल्म में नजर आए है